आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे blood से रिलेटेड कुछ बेसिक जानकारी, जैसे कि blood हमारे शरीर में कितना होना चाहिए, blood का कलर लाल क्यों होता है, blood kaise banta hai, कहाँ बनता है और blood ka kya kaam hota hai, blood के क्या क्या कंपोजिशन होते हैं, rbc क्या होता है, wbc क्या होता है, platelets का क्या काम होता है, कितना इन सब का नॉर्मल रेंज होना चाहिए। तो इन सारे चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप अंत तक जो है वीडियो देखिए, काफ़ी जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियो ये होने वाला है आपके लिए। तो जो blood जो होता है एक हेल्दी मेल्स में जो होता है पाँच से छः लीटर blood एवरेज होता है और महिलाओं में जो है वो पुरुषों के मुकाबले हाफ लीटर कम blood होता है। तो साढ़े चार से साढ़े पाँच लीटर blood जो है वो महिलाओं में होता है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि जो है हर किसी के व्यक्ति में जो है पाँच से छः लीटर ही blood हो। तो किसी भी व्यक्ति के शरीर में blood कितना होगा ये डिपेंड्स करता है उसके बॉडी वेट पे। तो बॉडी वेट के सात से आठ प्रतिशत जो है उसके शरीर में blood होगा। अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति का जो वज़न अगर साठ किलो है तो साठ को अगर हम सात प्रतिशत करते हैं तो फोर पॉइंट टू होता है और हम आठ प्रतिशत करते हैं तो फोर पॉइंट एट होता है। तो जो एक साठ किलो का अगर व्यक्ति होगा तो उसके शरीर में जो blood होगा फोर पॉइंट टू से फोर पॉइंट एट लीटर blood उसके शरीर में होगा। तो आप भी अपने वज़न को मेजर कीजिए और अपना आपका जो वज़न है उसका सात से आठ परसेंट कीजिए, उसके हिसाब से आपके शरीर में उतना blood होगा। अब blood बनता कहाँ है? तो blood जो है बेसिकली बोन मेरो में बनता है और blood को बनने के लिए जो विटामिन मिनरल्स चाहिए वो vitamin B twelve, folic acid, iron, तो इन सब के लेने से जो हमारा जो, जो है वो blood जो है बनता है। तो ये सब जो है हेल्प करता है blood को बनने में। तो blood जो है बेसिकली जो है जितने जितने भी पार्ट होते हैं blood के कंपोनेंट है, चाहे rbc हो, wbc हो, platelets हो, सभी जो है बोन मेरो में बन को दो कंपोनेंट में बांटा गया है। एक कंपोनेंट plasma होता है जिसको नॉन सेलुलर पार्ट बोला जाता है, दूसरा जो होता है सेलुलर पार्ट होता है। हालांकि plasma जो है हमें नॉर्मली हमें दिखाई नहीं देता है, ये तब दिखाई देता है जब हम blood को जो है शरीर से बाहर निकाल के उसको हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं। तो जो blood को जो है किसी ट्यूब में बाहर निकाला जाता है, फिर उस ट्यूब को जो है सेंट्रीफ्यूज मशीन में जो है चार हज़ार या तीन हज़ार आर पी एम पर पाँच से सात मिनट के लिए जो है इसको सेंट्रीफ्यूज किया जाता है। जब हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो इस तरह से जो है हमें जो है जो ट्यूब में जो है blood जो है दो लेयर में सेपरेट हो जाता है। तो जो ऊपर वाला जो लेयर होता है येलो इस कलर का जो ट्रांसपेरेंट होता है उसको plasma बोला जाता है और नीचे वाला जो डिपॉजिट होता है रेड कलर का वो सारे जो है सेलुलर पार्ट होता है जिसके अंदर rbc, wbc, platelets होता है। तो blood में पचपन परसेंट plasma होता है और पैंतालीस परसेंट जो है हमारा सेलुलर पार्ट्स होता है। और plasma में भी जो है नब्बे परसेंट तक पानी होता है और बाकी जो दस परसेंट होता है उसके अंदर protein, sugar, vitamin, minerals, hormones, hormones, cholesterol, antigens, antibody, जितने भी टाइप के केमिकल्स होते हैं, S G O T, S G P T, urea, uric acid, sodium, potassium, सारे जो है प्ला, plasma के अंदर ही होते हैं। और नीचे वाला जो पार्ट होता है सेलुलर पार्ट्स जो पैंतालीस परसेंट होता है उसके अंदर जो है चौवालीस परसेंट rbc होता है और एक परसेंट जो है wbc और जो है platelets होता है।
तो rbc की अगर हम बात करें तो rbc को रेड ब्लड सेल्स भी बोला जाता है या इसको इथ्रोसाइट भी बोला जाता है। तो rbc का मेन काम होता है कि हमारे शरीर में जो है ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन को हर एक टिश्यू, हर एक सेल तक, हर एक ऑर्गन तक पहुंचाने का ये काम करता है। जो हमें खाने से जो न्यूट्रिशन मिलता है तो खाने से न्यूट्रिशन जो है वो फिर हमारा बॉडी उसको डाइजेस्ट करता है और फिर खाने से न्यूट्रिशन लेता है। फिर उस न्यूट्रिशन को जो है rbc जो है अपने साथ बाइंड करके हर एक टिश्यू, हर एक सेल तक पहुँचाने का काम करता है। नॉर्मली जो rbc जो होता है फोर पॉइंट फाइव से सिक्स मिलियंस जो है एवरेज जो है इसका नॉर्मल रेंज होता है। और rbc बनता कहाँ है तो जितने भी blood होता है बोन मेरो में बनता है, तो rbc भी बोन मेरो में बनता है। और एक rbc यदि बनता है तो एक सौ बीस, एक सौ बीस दिन बाद जो है उसका जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, यानी कि लाइफ स्पेन जो rbc का होता है वो एक सौ बीस दिन का होता है और लीवर और स्प्लीन में जो है rbc डिस्ट्रॉय हो जाता है। यदि rbc की कमी हो जाए, यदि rbc नॉर्मल रेंज से बहुत ज़्यादा कम है, चार के आसपास है, तीन के आसपास है, तो हम बोलते हैं कि उसको खून की कमी या एनीमिया जिसको हम बोलते हैं, तो एनीमिया हो जाता है। और यदि rbc का काउंट जो होता है नॉर्मल रेंज से ज़्यादा हो जाए तो उसको जो हम पॉलीसाइथीमिया बोलते हैं। अब rbc कम हो जाए तो क्या क्या खाना चाहिए, तो rbc कम हो जाए तो vitamin B twelve, folic acid, iron, जितने भी फल सब्जी है उसके लेने से जो है हमारा rbc बढ़ता है, blood बढ़ता है। तो जब किसी व्यक्ति को blood की कमी होती है, खून की कमी होती है, यानी कि rbc की कमी होती है, तो उसको आयरन युक्त फल सब्जी बोला जाता है खाने के लिए। Iron, folic acid, vitamin B twelve, ये सब चीज़ें जो है इनको खाने के लिए बोला जाता है, blood को बढ़ाने के लिए। अब WBC जो होता है, WBC को वाइट ब्लड सेल्स भी बोला जाता है या इसको जो ल्यूकोसाइट भी बोला जाता है। तो WBC का मेन काम होता है कि हमारे शरीर में, हमारे बॉडी को इन्फेक्शन से बचाना, यानी कि जो जो भी इन्फेक्शियस डिजीज़ होता है उससे वो फाइट करता है। जैसे टाइफाइड, डेंगू, मलेरिया, वायरल, जितने भी इन्फेक्शियस डिजीज होता है उन सबसे जो है WBC फाइट करता है। और ये हमारे इम्यून सिस्टम से रिलेटेड होता है क्योंकि एंटीबॉडी प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है, हमारा हमारे बॉडी को फॉरेन पार्टिकल से ये बचाता है। तो WBC का जो काउंट होता है सात से ग्यारह थाउजेंड्स होता है। सात से ग्यारह जो टोटल WBC काउंट को टोटल टीएलसी काउंट भी बोला जाता है, यानी कि टोटल ल्यूकोसाइट काउंट, क्योंकि ल्यूकोसाइट का मतलब WBC भी होता है। तो टोटल WBC काउंट या टीएलसी काउंट जो होता है सात से ग्यारह थाउजेंड्स होता है। यदि जो है टीएलसी का काउंट यदि WBC का काउंट यदि सात से कम है, बहुत कम है, तो उसको जो हम ल्यूकोपेनिया बोलते हैं, यानी कि इम्यून सिस्टम जो है कमज़ोर हो जाता है, तो WBC काउंट कम हो जाता है। और हाई जो बहुत ज़्यादा हो जाता है, यानी बहुत ज़्यादा मीन्स डबल ट्रिपल हो जाता है, तो उसको ल्यूको ल्यूकेमिया उसको बोलते हैं। और जैसे WBC होता है, जैसे rbc बनता है वैसे WBC बोन मेरो में बनता है और इसका जो लाइफ स्पेन होता है दो से पाँच दिन का होता है और ये blood में ही डिस्ट्रॉय हो जाता है। और WBC काउंट बढ़ाने के लिए जो है मेनली जो है हमारे जो खट्टे फल सब्जी होते हैं, जिंक होते हैं, iron, vitamin B twelve, folic acid लेने से जो हमारा WBC बढ़ता है। उसके बाद हम platelets की बात करें तो platelets जो होता है वो हमारे ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। मीन्स कि जब कहीं हमारे शरीर में इंजरी होता है, कहीं कट होता है, कहीं घाव होता है, वहाँ से जो ब्लीडिंग होता है, तो आप देखते होंगे कुछ देर बाद जो blood वहाँ से स्टॉप हो जाता है दबाने के बाद। तो ऐसा इसलिए कि platelets की वजह से होता है। जहाँ पर इंजरी, जहाँ से ब्लीडिंग होता होता रहता है, वहाँ पर platelets क्या करता है, इकट्ठा होकर जो है उसको बंद कर देता है, उस रास्ते को क्लॉट कर देता है वहाँ पर, तो blood जो है बहना रुक जाता है। तो ये हेल्प करता है हमारा जो है platelets.
अब हमारे शरीर के अंदर जो एक प्रकार का नेचुरल एंटीबॉडी एंटीकोएगुलेंट होता है जिसको हम हेपेरिन बोलते हैं, तो जिसके वजह से जो हमारा blood जो है शरीर में क्लॉट नहीं होता। लेकिन जैसे ही वो शरीर से बाहर आता है blood तो कुछ देर बाद जो है उसको वो क्लॉट हो जाता है। तो इसीलिए blood को क्लॉट होने से बचाने के लिए जो है जो blood को एक ट्यूब में रखते हैं जहाँ पर एंटीकोएगुलेंट पहले से रहता है। तो platelets का जो काउंट होता है डेढ़ लाख से लेकर के चार लाख तक जो है नॉर्मली ये होता है। तो कई सारे ऐसे कंडीशन होते हैं जिसमें platelets का जो वैल्यू होता है कम हो जाता है। तो किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, चाहे डेंगू हो, टाइफाइड, किसी भी प्रकार का कोई इन्फेक्शन होता है हमारे शरीर में तो platelets काउंट जो है कम हो जाता है। तो platelets काउंट यदि कम हो तो आपको लिक्विड वाली चीज़ लेनी चाहिए, कीवी हो गया, जैसे पपीता हो गया, पानी ज़्यादा पीना चाहिए, नारियल पानी सब ज़्यादा पीना चाहिए। तो ये सब चीज़ें से platelets जो है वो धीरे धीरे ठीक होता है, इन्फेक्शन ठीक होता है तो platelets भी ठीक होने लग जाता है। और platelets का जो लाइफ स्पेन होता है पाँच से नौ दिन का होता है। अगर हम hemoglobin की बात करें तो hemoglobin जो होता है वो rbc के साथ ही रहता है, यानी कि rbc के ऊपर hemoglobin रहता है। तो rbc का मेन काम होता है कि हम जो सांस लेते हैं तो उस सांस लेने जो हम लंग्स के थ्रू जो हम सांस लेते हैं तो लंग्स में blood जाता है फिर ऑक्सीजनेट होने के लिए, तो वो जो blood जो होता है वो ऑक्सीजन के साथ वो बाइंड कर जाता है, यानी कि hemoglobin जो होता है वो ऑक्सीजन को अपने साथ बाइंड करता है और फिर जो ऑक्सीजन जो हर एक टिश्यू हर एक सेल्स तक और हमारा पूरे बॉडी के हर एक हिस्सों तक वो पहुँचाता है। फिर वहाँ से जो है उस हिस्से से जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसको वो बाइंड करके फिर वो शरीर से बाहर निकालने का काम करता है hemoglobin. अब blood का कलर जो लाल होता है वो बेसिकली hemoglobin के वजह से होता है। अब hemoglobin की वजह से क्यों क्यों होता है, तो hemoglobin के अंदर जो होता है बेसिकली hemoglobin दो चीज़ों से मिलकर बनता है, हेम और ग्लोबुलिन। तो हेम का मतलब होता है आयरन, तो इसीलिए बोला जाता है कि आयरन रिच होता है। तो आयरन ज़्यादा होने की वजह से जो rbc हमारा रेड कलर होता है, hemoglobin हमारा जो है उसको blood को लाल करता है। तो hemoglobin की वजह से जो blood का कलर होता है वो लाल होता है। नॉर्मली जो hemoglobin का जो वैल्यू होता है महिला पुरुष में वो तेरह से सात एम जी पर डी एल्स होना चाहिए और महिलाओं में जो है ट्वेल्व पॉइंट फाइव से सिक्सटीन जो है एम जी पर डी एल्स होना चाहिए। यदि hemoglobin का वैल्यू बहुत ही कम हो जाए तो उसको जो बोलते हैं खून की कमी या एनीमिया हो जाता है, या उसको थकान कमजोरी ये सब जो है लगा रहता है, चिड़चिड़ापन सा होता है। और अगर बहुत ही ज़्यादा कम हो जाए, जिसको hemoglobin बनता ही नहीं, छः सात के आसपास, उसको थैलेसीमिया हो जाता है इस कंडीशन में। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।